हेलो जय हिंद छात्रों, वेलकम है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर आईटीआई छात्रों कमेंट्स देखने के बाद ही मैं वीडियो लेकर आ रहा हूँ, क्योंकि आईटीआई छात्र काफ़ी परेशान हो गए हैं क्योंकि उनका मार्कशीट सर्टिफिकेट किसी का नहीं आया है और किसी का यहाँ पर रिजल्ट ही शो नहीं कर रहा है और यहाँ पर बहुत से छात्रों का सीबीटी का रिजल्ट भी नहीं आया है और यहाँ पर जितने भी छात्र ईडी और प्रैक्टिकल का एग्जाम दिए हैं तो उनका भी रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। तो वे छात्र लगातार कमेंट्स पे पूछ रहे हैं कि उनका रिजल्ट कब तक आएगा, क्योंकि उनका अभी आईटीआई क्लियर नहीं हो पाया है, इसलिए आईटी छात्र काफ़ी परेशान है। तो आगे क्या अपडेट्स मैं आपको बताऊंगा, तो आप सभी छात्रों को वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। उससे पहले आप चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है, दबा के ऑल पर सेट कर लेना है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि जितने भी छात्रों का आईटीआई का सीबीटी का रिजल्ट अभी नहीं आया है, क्योंकि यहाँ पर लगभग 80% स्टूडेंट का जो सीबीटी का एग्ज़ाम हुआ था आपका दिसंबर महीने में, आप लोगों का लगभग 30 दिन में आप लोगों का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। तो आप लोग मैं बता दूं कि आपका जो बैक परीक्षा का सप्लीमेंट्री परीक्षा का जो रिजल्ट होता है वो आपका बहुत जल्द ही आप लोगों का अपडेट किया जाता है, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट द्वारा। तो आप लोगों का जो सीबीटी का एग्ज़ाम का रिजल्ट है 80% छात्रों का जारी कर दिया गया है और बाकी बचे हुए 20% के स्टूडेंट हैं जिनका अभी तक सीबीटी का एग्ज़ाम का रिजल्ट नहीं आया है और वे छात्र काफ़ी परेशान है कि उनका रिजल्ट नहीं आया है। तो फ्रेंड्स आप लोग अगर सीबीटी का एग्ज़ाम का रिजल्ट नहीं आया है तो आप लोग इंतज़ार करिए, वेट कीजिए, आप सभी छात्रों का रिजल्ट आ जाएगा और आपका ईडी और प्रैक्टिकल का साथ में ही आप लोगों का रिजल्ट जारी किया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग टेंशन न लें, आप सभी छात्रों का भी रिजल्ट और मार्कशीट जल्द से जल्द आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर आईटीआई छात्रों का कहना है कि जिनका मार्क्स रिजल्ट आ चुका है उनका मार्कशीट अभी तक नहीं आया है। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों के मार्कशीट भी अपडेट किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग एक खास बात ध्यान दीजिएगा कि जिनका बैक परीक्षा हुआ था सीबीटी का या फिर ईडी और प्रैक्टिकल का, तो जिनका रिजल्ट आ चुका है तो वे छात्रों का अगर रिजल्ट में फेल दिखा रहा है तो उनको बैक परीक्षा का एग्जाम देना है, ठीक है। आप लोग यह बात ध्यान दीजिएगा। और जिनका रिजल्ट आ चुका है उनका पास हो चुका है, अगर उनका मार्कशीट सर्टिफिकेट नहीं आया है, क्योंकि यहाँ पर 90% स्टूडेंट का मार्कशीट सर्टिफिकेट जो है वो फाइनली जारी कर दिया गया डिस्ट्रिक्ट के द्वारा और बाकी 10% बचे हुए हैं जिनका यहाँ पर अभी तक मार्कशीट सर्टिफिकेट अपडेट यानी जारी नहीं हुआ है। तो वे छात्र अभी काफ़ी परेशान हैं, तो आप लोग परेशान ना हो, आप लोग एक या दो वीक का इंतजार करिए, आप सभी छात्रों का भी रिजल्ट आ जाएगा। और यहाँ पर मैं एक बात और आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर आईटीआई छात्रों का कहना है कि जो छात्र रिजल्ट को एक्सेप्ट करेंगे उनका ही मार्कशीट यहाँ पर जारी किया जाएगा डिस्ट्रिक्ट द्वारा। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोग जब वेरिफिकेशन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद वेरिफिकेशन मार्कशीट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको रजिस्टर नंबर और आपका एग्जाम सिस्टम क्या है वो आपको फिल करना है। इसके बाद आप लोग का जो सेमेस्टर है या फिर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर या एनुअल है वो आप लोग चूज कीजिएगा। जैसे सर्च करते हैं आप लोगों का रिजल्ट आता है तो वहाँ पे आप लोगों का, का ग्रीवेंस करने के लिए अप्लाई दिया जाता है और आपका एक्सेप्ट करने के लिए भी दिया जाता है ऑप्शन, ठीक है। तो जो छात्रों का एक्सेप्ट हो चुका है फाइनली, तो आप सभी छात्रों का मार्कशीट जो है वो 24 घंटे में आ जाएगा, ठीक है। और जो छात्र ग्रीवेंस करके अपना रिजल्ट को रीचेकिंग के लिए करना चाहते हैं तो उनका मार्कशीट में थोड़ा समय लग जाता है, ठीक है। तो आप लोग यही बात ध्यान दीजिएगा, जिनका एक्सेप्ट कर दिया गया है उनका मार्कशीट आ चुका है और जिनका एक्सेप्ट नहीं हुआ है उनका मार्कशीट ही अभी नहीं आ रहा है। तो आप लोग अपना रिजल्ट एक बार फिर से चेक कर ले, या आप लोग का ऑप्शन आ चुका है तो अगर ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप लोग इंतजार करिए एक या दो वीक का, आप लोग का मार्कशीट फाइनली जारी कर दिया जाएगा। आप लोग टेंशन न लें कि आप में एक्सेप्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा है, ठीक है। तो जिनके में आ रहा है वो जल्द से जल्द अपना एक्सेप्ट कर लें। और यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि आप सभी छात्रों का जो ईडी और प्रैक्टिकल का रिजल्ट है वो यहाँ पर ITI छात्र काफ़ी परेशान हैं, क्योंकि ईडी और प्रैक्टिकल का आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो अभी फरवरी महीने में ही आप लोगों के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं और बाकी बहुत से स्टूडेंट का ईडी का एग्ज़ाम भी हो चुका है 6 फरवरी को, ठीक है। तो आप सभी छात्र घबराइए मत, आप सभी छात्रों का 8 मार्च तक सभी छात्रों के रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे, ऐसा डीजीटी के नोटिस में बताया गया है। तो आप लोग 8 मार्च का इंतजार करिए और आप सभी छात्रों का रिजल्ट जो है आ जाएगा। और जैसा ही आता है मैं आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा कि आप लोगों का रिजल्ट आ चुका है, आपको कैसे चेक करना है, और आप लोग सेम वैसे ही चेक कीजिएगा, आप लोगों का भी जारी कर दिया जाएगा, आप लोगों का रिजल्ट भी आ जाएगा।